Career planner for banking and SSC. Career planner पूर्वी भारत में सर्वाधिक रिजल्ट देने वाला संस्थान।
Hello guys, welcome to the online platform of Career Planner. मैं मोहम्मद इरफान अख्तर आज फिर से CGL के कुछ क्वेश्चन के साथ। ये CGL 2022 के क्वेश्चन है। मैं पहले भी कुछ क्वेश्चन करा चुका हूँ। आज के क्वेश्चंस फिर आपको कुछ आउटलाइन देगा, कुछ आपको इन्फॉर्मेशन देगी कि किस तरह से CGL में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स को किस तरह से बनाने चाहिए। इन क्वेश्चंस को देखेंगे। हर क्वेश्चंस में आपको थोड़ा सा अपना काम करना है। वो काम ये करना है कि क्वेश्चन आपके सामने होगी, आप थोड़ी देर के लिए वीडियो को रोकेंगे, पॉज करेंगे और खुद से पहले ट्राई करेंगे। उसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन भी करूंगा और बताऊंगा भी कि आंसर कौन सा सही होगा और अपने आंसर को आप मैच भी करेंगे। पहला क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, the defendant's lawyer argued that his past offences were. देखो, सबसे पहली बात है कि मैंने आपको कहा था कि जब भी हम सेंटेंस के फिल इन द क्वेश्चन को बनाते हैं तो सेंटेंस में जो क्वेश्चंस लिखा होगा उसकी मीनिंग और इसेंस को समझने की कोशिश करेंगे। पहला क्वेश्चन हमारा कहता है डिफेंडेंट्स। आप बताओ, जो आदमी डिफेंड कर रहा होगा आपको, खास तौर से लॉयर की बात हो रही है, तो जो लॉयर आपको डिफेंड कर रहा होगा तो कुछ ना कुछ आपके बारे में ही बात करेगा, आपके लिए वो पॉजिटिव ही बात करेगा क्योंकि उसे डिफेंड करना है। तो सबसे पहली बात है कि हम लोग जो डिफेंड करेगा तो कुछ पॉजिटिव आपके सामने बात करेगा वो, और वो भी लॉयर है। आर्ग्यू, उसने बहस किया कि his past offences were, his किसके लिए आया है? उस बंदे के लिए आया है जिसको वो डिफेंड कर रहा है लॉयर ने, तो उसी बंदे के लिए आया है हिज। तो उसको क्या कर रहा होगा कि उसके ऑफेंस, आपके जो जुर्म है, आपने जो गुनाह किया है, जो सजा के बारे में डिस्कशन हो रही है, जो बहस हो रही है, उसको क्या करेगा? His offences were dash to his to this case. तो जब भी कोई वकील बहस करता है तो अपने जो डिफेंड जिसको करना है, जिसका वो कैंडिडेट होता है, कभी भी उसको ब्लेम नहीं होने देता है। वो उनका कहने का मतलब ये होता है कि मेरा जो भी बंदा है जिसके लिए मैं काम कर रहा हूं, जिसको मैं डिफेंड कर रहा हूं, उसकी गलती को भी वो छुपाने की कोशिश करता है। यहां देखिए क्या होगा, अगर मैं यहां पे लिखता हूं पहली वर्ड्स, तो सबसे पहली चीज तो यह है कि आपको इसकी मीनिंग भी आनी चाहिए। अगर वोकैबुलरी से आपकी कमजोर है तो फिल इन द ब्लैंक्स में दिक्कत होगी। कॉन्टेजियस, ये कॉन्टेजियस इंग्लिश का ऐसा वर्ड है जो हम लोग कम्युनिकेबल डिजीज, ट्रांसफरेबल को हम लोग बोलते हैं कॉन्टेजियस। अब आप ही बताओ, अगर मैं इस ट्रांसफरेबल को इस जगह पे रखता हूं, इस ब्लैंक में, तो his offences, मान लीजिए कि जो डिफेंडेंट लॉयर से क्या बोलेगा कि लॉयर कह रहा है कि इनकी जो गुनाह है, जो ऑफेंसेस है, वो क्या है, कॉन्टेजियस है टू दिस केस। इस केस के लिए अगर बात करें तो ट्रांसफरेबल है। नो सेंस, कोई भी सेंस नहीं दे रहा है इस सेंटेंस में इस वर्ड का, जिसकी मीनिंग क्या होती है, कम्युनिकेबल, ट्रांसफर होने वाला है। जैसे आपने डिजीज में एक वर्ड पढ़ा होगा, कम्युनिकेबल डिजीज और नॉन कम्युनिकेबल डिजीज, तो कॉन्टेज और कॉन्टेजियस का मतलब कम्युनिकेबल होता है। नेक्स्ट वर्ड हमारे पास है स्पेसियस।
किसी का जो ऑफेंस है वो क्या स्पेसियस होता है, बहुत ज़्यादा जगह होता है उसके अंदर। इस सेंटेंस के हिसाब से ये भी हमारा नहीं होगा। एरोगेंट है क्या? नहीं, एरोगेंट तो किसी की हैबिट हो सकती है, किसी का एटीट्यूड हो सकता है कि हाँ बहुत एरोगेंट है वो। अब हमारे पास एक ऑप्शन बना। देखिए हमारा जो मैंने तरीका बनाया है कि मैं जो आपको बताया तीन ऑप्शंस और जो बच गया वही मेरा आंसर है। फिर से मैं आपको याद दिलाने की कोशिश करूं, आप चाहे बिगनर्स हो, मॉडरेट हो, इंटरमीडिएट लेवल में हो या एडवांस लेवल के क्वेश्चन आप क्यों ना बनाते हो, हर वक्त आपकी कोशिश यही होनी चाहिए कि फिल इन द ब्लैंक्स के क्वेश्चन आए तो आप ये ढूंढो कि इस ब्लैंक में मेरा कौन ऑप्शन नहीं होगा। यहाँ पे इसके आंसर ढूंढना नहीं चाहिए। इंसान को, कॉम्पिटेटिव स्टूडेंट को चाहिए कि एक अच्छी अप्रोच हमेशा रखे, कौन आंसर नहीं होगा। इस तरह से मेरा कॉन्टेजियस नहीं हुआ, स्पेसियस, एरोगेंट नहीं हुआ। बचा हुआ वर्ड अगर मीनिंग नहीं भी आता तो वो मेरा आंसर हो जाता है। वैसे तो बहुत ही इररेलेवेंट है, मतलब आप यूं ही कह रहा है कि जो डिफेंड कर रहा था लॉयर उसने कहा कि ये जो ऑफेंसेस लगाई जा रही है इनकी पास्ट, ये तो इररेलेवेंट है, इस केस से इसका कोई नाता नहीं है। इस तरह से हमने क्या किया, एक क्वेश्चन को हम लोगों ने सही तरीके से कर लिया। अब उसी तरह से सेकेंड क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं और उसको देखने की हम लोग कोशिश करते हैं। ये मेरा सेकेंड क्वेश्चन है, आप लोग इसको वीडियो को पॉज कर लीजिए, ट्राई कीजिए, बनाइए, उसके बाद मेरा एक्सप्लेनेशन को देखिए। उम्मीद करते हैं कि आप कर लिए होंगे। Rescuers used a special device for finding people dash in collapsed building. देखो, सबसे पहले आपकी कोशिश होनी चाहिए कि लिखे गए सेंटेंस की थोड़ी सी मीनिंग पता चल जाए। यहां पे एक बिल्डिंग क्या है, कोलैप्स बिल्डिंग है, और जो बचाने वाले लोग हैं वो क्या कर रहे हैं, कुछ स्पेशल डिवाइस को का इस्तेमाल कर रहे हैं। ये पता करने के लिए फाइंडिंग पीपल, उसको क्या करेंगे, डैश इन कोलैप्स्ड बिल्डिंग। अब बिल्डिंग अभी सीधा नहीं है, कोलैप्स हो चुका है, यानी गिर चुका है वो। कंकर्ड का मतलब होता है फतह हासिल करना, जीत हासिल करना। ट्रैप्ड का मतलब फंसा हुआ। एक्सीड वर्ड है ये, एक्सीड मतलब मोर देन एनीथिंग्स, किसी चीज से ज्यादा हो जाना, ये एक्सीड का वर्ड है एक्सीडेड। ब्लूजम का मतलब होता है खिलना। अब बताइए, जिसको आपने देखा हो फूल के जब कलियां खिल जाती है बर्ड्स, तो उसको क्या कहते हैं, ब्लूजम्ड। तो आपके पास चार वर्ड है, एक का मीनिंग कंकर्ड, ट्रैप्ड, एक्सीडेड और ब्लूजम्ड। सबसे पहले आप कोशिश करेंगे कि कौन होगा नहीं, एक एक करके हम लोग ट्राई करते हैं, ब्लैंक में रख के पढ़ने की कोशिश करते हैं, फिर मीनिंग निकालते हैं। Rescuers used a special device for finding people conquered in collapse building, कि गिरे गए, गिरे हुए बिल्डिंग में जीत हासिल किया उसी को ढूंढेगा। क्या चीज की जीत हा-, जीत हासिल करेगा वो? कंकर्ड का मतलब फतह हासिल करना, जीत हासिल करना। कंकर्ड इन कोलैप्स्ड बिल्डिंग। अब बताइए कोलैप्स्ड बिल्डिंग में जो कंकर्ड किया है, तो कंकर्ड तो एक एक्शन होता है, एक वर्ब होता है, उसकी कोई जरूरत यहां पे नहीं है, इररेलेवेंट वर्ड होगा इस सेंटेंस के लिए।
एक्सीड का मतलब ज्यादा हो जाता है, तो अब यहां पर people exceeded in collapsed building, क्या बिल्डिंग भी कोलैप्स्ड हो गया तो लोग उसमें ज्यादा हो, हो गए? ऐसा तो कोई सेंस नहीं दे रहा है। बिल्डिंग अगर कोलैप्स्ड हो गई है तो लोग उसमें फंसे हुए होंगे। ब्लूजम का मतलब खिलना, इररेलेवेंट वर्ड आपका सेकंड और ये सी और डी है। बचा मेरे पास कौन सा word? B. This is going to be your answer very easily. चलिए हम लोग फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्योंकि टाइम बहुत अपने आप में प्रीशियस होता है। हम लोग आपके टाइम को देखते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर मूव ऑन करते हैं। ये थर्ड क्वेश्चन आपके सामने। दिस, इसकी प्रोनाउंसिएशन क्रूज होती है, आप कंफ्यूज मत होना। This cruise ship, cruise ship का मीनिंग भी जरा मैं बता दूं आपको। जब हम किसी टूर पे जाते हैं उसी को कहते हैं। The cruise ship dash in November and December. छोटा क्वेश्चन है, अब इसको देखेंगे। ऑप्शंस बनाने वाले ने बहुत ही दिमाग को अप्लाई किया है, ट्रैप करने की कोशिश किया है आपको अपने क्वेश्चंस में। आप बनाने की कोशिश कीजिए, वीडियो को पॉज करके, बाकी मैं आपके सामने इसको एक्सप्लेन कर रहा हूं। एक वर्ड हमारे पास सेल्स, फिर है सेल्स, सेल्स और सील्स। बस थोड़ी सी स्पेलिंग की चेंज उसने की है, हर स्पेलिंग की अपनी मीनिंग है। बट यहां पे शिप की बात है तो शिप के लिए कौन सा वर्ड सुइटेबल होगा? ये खरीद बिक्री से वर्ड है आपका, ये हमारा इररेलेवेंट वर्ड है, ये भी बेचने और खरीदने से रिलेटेड वर्ड है, ये सील मोहर से रिलेटेड वर्ड है। हमारे पास एक वर्ड बचता है जो सील, जो तैरने और सेल्स के बारे में करता है। तो शीप क्या करता है समुद्र के ऊपर? सेल्स करता है। वो तमाम वर्ड इररेलेवेंट था, वो इसलिए ऑप्शन बनाया गया था कि ताकि उस ऑप्शन में आप ट्रैप हो जाइए। और स्मार्ट बंदे ट्रैप नहीं होते, ऑप्शन को एलिमिनेट करते हैं, आंसर तक खुद पहुंच जाते हैं। इसलिए वर्ड जब दिया हो एलिमिनेट करें, आंसर तक खुद पहुंचेंगे। आइए हम लोग फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Next question number 4, if you want to save your money, अगर आप चाहते हो कि पैसा बच जाए, you must be, तो फिर आपको क्या होना चाहिए? आप बिल्कुल इम्प्रॉपर हो जाओ, आप सही से जिंदगी जीना छोड़ दो, अपने आप पैसा बच जाएगा। क्या कोई तुक है इस वर्ड का? नहीं है ना, इससे मतलब ये रॉन्ग हो गया। ऐसे समझ के बनाएंगे फिर मजा भी आएगा और सीखेंगे भी आप कुछ। आपको बताया जा रहा है कि पैसा बचाना चाह रहे हो, you must be extravagant. Extravagant का मतलब बहुत पैसा खर्च करना, शाह खर्च, बिंदास जीना, खूब खर्च करके जियो, खूब पैसा बच जाएगा। इररेलेवेंट वर्ड, खर्चीला बोल सकते हैं। एक वर्ड होता है हमारे पास इंडल्ज, जो कि वर्ब होता है इंडल्ज, और उसमें इंडल्जेंट वर्ड हमारे सामने दिया गया है। इंडल्ज यानी किसी चीज में हम शामिल होते हैं। आपको बताया गया है कि क्वेश्चन कह रहा है कि अगर आप पैसा बचाना चाहते हो तो आपको क्या करना चाहिए, इंडल्जेंट हो जाना चाहिए। कोई रिलेशन ही नहीं है, we are getting no direct relation of this particular word in respect to this particular question, question number 4, कोई रिलेशन ही नहीं है। इसका मतलब ये भी मेरा इररेलेवेंट है। कैसे हमने देखा? हमने सिर्फ आंसर को कट करना, ऑप्शन में देखना है कि हमारे पास जो वर्ड है वो कौन कौन नहीं होगा। बचा हुआ वर्ड इकोनॉमिकल है, हो सकता है कि आपको इसकी मीनिंग भी पता नहीं हो, लेकिन हम जब तीन वर्ड को क्रॉस कर लिए, एलिमिनेट कर लिए, बचा हुआ आंसर हो गया। ऐसे इसका लफ्जी माना होता है किफायती, सोच समझकर जिंदगी गुजारने वाला। आइए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 5, मोस्ट एम्प्लॉयर्स, ज्यादातर जो एम्प्लॉयर्स है, एम्प्लॉयर्स और एम्प्लॉई दोनों में डिफरेंस है यहाँ पे। Most employers dash the use of mobile phones during office hours. देखो भाई, ऑफिस आवर आपकी जितनी भी होगी, boss is always right. Boss ने जो चीज बनाया है कि हमारे इस ऑफिस, ऑफिस आवर के अंदर आप सेलफोन यूज नहीं कर सकते, तो नहीं कर सकते। पता नहीं इस सेंटेंस में क्या कहना होगा कि most employers dash use of mobile phones during office hours. क्या कहना चाह रहे हैं ऑफिस आवर्स के बारे में? कि सबमर्ज मत करो। सबमर्ज का सिनोनिम होता है सिंक, यानी डूब जाना। आप ही बताओ, मोस्ट एम्प्लॉयर्स ये डूब जाना यूज कोई मीनिंग देगा क्या अगर इस वर्ड को यहाँ पे रखेंगे? इररेलेवेंट। मेरी कोशिश यही है कि आप इस चीज को सीखें कि बनाना कैसे है, कौन सा वर्ड इररेलेवेंट होगा। ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले इररेलेवेंट को आप एलिमिनेट कर दो। कल्टीवेट करना, आपने कल्टीवेशन का नाम सुना होगा, क्या कल्टीवेट करेगा? इररेलेवेंट वर्ड। स्पिरिट, रूह, आत्मा के बारे में बात कर रहा है। Most employer spirit the use of mobile phone during office hour, कोई सेंस नहीं दे रहा है। मतलब ये भी नहीं हुआ। फिर से हम लोग आसानी से क्वेश्चन पे आ गए कि एक वर्ड बच गया है, प्रोहिबिट, जिसका मीनिंग होता है मना करना। और इस तरह के सिंपल क्वेश्चन है। आप सोच सकते हैं कि जो CGL, जो कि इतना इंपॉर्टेंट एग्जाम होता है, इतना बड़ा एग्जाम होता है, अच्छे अच्छे हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट की बहुत सारी पोस्ट आती है इसके अंदर, और इंग्लिश के लेवल को देखिए बहुत टफ नहीं रहता है। प्रॉब्लम ये है कि हम और आप इसको जानते नहीं है, सही से सॉल्व करने नहीं आता है, वरना इंग्लिश ही आपके लिए एक स्कोरिंग सब्जेक्ट बन सकता है अगर आप सही प्रिपरेशन करेंगे तो। आपके सामने क्वेश्चन हम एक्सप्लेन कर रहे हैं, आप देख रहे हैं कुछ भी टफ नहीं है। और मैंने एक भी क्वेश्चन मेरा अपना नहीं है, एक भी क्वेश्चन नहीं है, सारे पीवाईक्यू से है, और आगे और भी क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। नेक्स्ट देखते हैं अगले क्वेश्चंस को। क्वेश्चन नंबर 6, द पायरेट्स, जिसका मतलब क्या होता है? समुद्री डाकू। The pirates will try to dash the gold ornaments.
अब यहाँ पे वर्ड आपके पास फिर से चार है, वही कोशिश कीजिए, वीडियो को रोकिए, पॉज करके बनाने की कोशिश कीजिए। सबकी मीनिंग जानना जरूरी है, इररिलेवेंट वर्ड को एलिमिनेट करते हैं। देखिए हमारे पास सबसे पहला वर्ड है सीज। स्पेलिंग, प्रोनाउंसिएशन ऑलमोस्ट थोड़ा सा का स्लाइटेस्ट डिफरेंस है इसके अंदर। एक वर्ड है सीज, इसमें वाइब्रेशन होगा, जेड साउंड में वाइब्रेशन होता है, इसमें वाइब्रेशन नहीं होगा। सीज और ये सीज है। हमारा लफ्जी माना देखते हैं, सीज का मतलब स्टॉप फंक्शनिंग, कोई चीज को रुक जाना होता है, स्टॉप फंक्शनिंग, कोई चीज काम करना बंद कर दे उसे हम सीज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप अपने बाइक स्कूटी का एग्जाम्पल लीजिए, इंजन सीज कर जाना, वर्क करना बंद कर दिया। क्या यही होगा? The pirates will try to seize the gold ornaments. क्या उसको सीज कर देगा गोल्ड ऑर्नामेंट्स को, उसका फंक्शन करना रोक देगा? क्या गोल्ड का ऑर्नामेंट कोई फंक्शन कर रहा था? नहीं कर रहा था ना। तो वहां जब फंक्शन काम को रोकेगा तो सीज, मतलब इस जगह पे ये वर्ड नहीं आ सकता। स्लाइस का मतलब टुकड़ा, यहां पे उसका मतलब भी नहीं है। ट्राई टू स्लाइस, क्या कट कर देगा? जो डाकू होगा वो क्या करेगा, गोल्ड ऑर्नामेंट्स को क्या करेगा, वो स्लाइस करने आएगा। Try to slice the gold ornaments, ये भी इररिलेवेंट है। स्टील तो आपको अलग से ही दिख रहा होगा, अगर ई ए एल रहता तो थोड़ा सा समझ भी आता कि चोरी करने की बात है, ट्राई टू स्टील, तो सेंस आ भी जाता, बट ये तो एक एलिमेंट्स का नाम दे दिया गया है। अब हमारे पास एक वर्ड बचा, सीज, जिसका मतलब जब्त कर लेना, छीन लेना। इस तरह से हमने सिक्स नंबर भी क्वेश्चन किया, कितना आसानी से किया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं, question number seven, the sudden death of our uncle was dash for all of us. हमारे अंकल का अचानक मौत हो जाना हम सभी के लिए क्या था? क्या था हमें नहीं मालूम। आप व्यूअर्स को ये क्वेश्चंस को सॉल्व करना है और कमेंट में देना है कि हाँ किस ऑप्शन को सही मानेंगे। एलिमिनेट करेंगे, चेक करेंगे और बताएंगे अपने कमेंट में कि इस क्वेश्चंस के लिए चारों में से कौन सा वर्ड बेहतर होगा जो इस ब्लैंक को सेटिस्फाइड करेगा, फिट करेगा। चलो तो मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में। आज के लिए इतना ही काफी। Thank you so much, bye bye.